So hello students, how are you all, जय हिंद टू ऑल ऑफ you. आज एक छोटा सा वीडियो है, लेकिन इसमें एक इन्फॉर्मेटिव बात मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, उनके साथ जो कि अपने बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए इंग्लिश के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। देखिए मेरे कैसे नाइन्टी फाइव marks मेरे आए थे बोर्ड एग्जामिनेशन में इंग्लिश में, वही मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करने जा रहा हूँ। पढ़ता हर कोई है, लेकिन कुछ छोटी मोटी बातें अगर हम इनको इंप्लीमेंट कर दें तो हमारे जो marks हैं वो थोड़े से बूस्ट हो सकते हैं। ज़्यादा लंबी बात नहीं है, ज़्यादा बड़ी बड़ी बातें नहीं है, छोटी छोटी बातें हैं। ध्यान रखें, small things make big difference. ये छोटी छोटी बातें जो टॉपर स्टूडेंट होता है जिसके अच्छे marks आते हैं वो इन छोटी छोटी ट्रिक्स को ही फॉलो करता है, जिसकी वजह से उसका रिजल्ट अच्छा दिखता है, हमें फाइनली एग्जाम में अच्छे marks देखने को मिलते हैं। रेदर देन कि हम सिर्फ पढ़ने में लगे हुए, जो कुछ हमारे वो है क्वेश्चन आंसर याद करने में लगे हुए, ऐसा सब्जेक्ट नहीं है और नहीं आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है। ट्वेल्थ क्लास में आप पढ़ते हो, मेच्योरिटी लेवल ही समझा जाता है कि आपकी खुद की अंडरस्टैंडिंग हो, खुद की एनालिटिकल आपकी थिंकिंग हो, उसके आधार पर आप चीज़ें लिखें। मैं एक एक करके आपको कुछ पॉइंट डिस्कस करता हूँ। तीन पॉइंट सिर्फ है जो आपको ध्यान रखने हैं जब आप इंग्लिश का पेपर कर रहे हो बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए। उससे पहले आपको प्रैक्टिस करनी है जो भी बचा हुआ टाइम है इस चीज़ के लिए। सबसे पहली चीज़ आपके साथ जो मैं डिस्कस करूंगा, this is about subject knowledge. इसका कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। आपके उसमें क्या स्टोरी है, कौन सा चैप्टर है, क्या उसकी थीम है, क्या सेंट्रल आइडिया है, ये सब कुछ बातें आपको पता होनी चाहिए, उसका कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। आपने कभी बुक ही नहीं खोली हुई इंग्लिश की। कई बार स्टूडेंट इंग्लिश को अंडर एस्टिमेट करते हैं, मैथ्स पढ़ लेते हैं, फिजिक्स पढ़ लेते हैं, केमिस्ट्री पढ़ लेते हैं, बायोलॉजी पढ़ लेते हैं, लेकिन अपना ये पढ़ना भूल जाते हैं ऐसे सब्जेक्ट जो कि स्कोरिंग होते हैं और ऐसे सब्जेक्ट जो उन्हें लगता है एक बारी के लिए अंडर एस्टिमेट कर देते हैं कई बार उन्हें। मेरा कहने का मतलब है, सोचते हैं कि लास्ट दिन में पढ़ लेंगे, स्टोरीज तो हैं, कहानी तो है, कहानियाँ तो हैं, पढ़ लेंगे हम। लेकिन ऐसा क्या है ना, वो है कहानियाँ, नो डाउट आपको उतना ज़्यादा टाइम नहीं देना, सही बात है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि आपने बिल्कुल ही इसको टाइम नहीं दे रखा और एग्जाम के एक दिन पहले दोगे टाइम, तो फिर आप पे प्रेशर पड़ेगा और परफॉर्मेंस आपका बिगड़ेगा एग्जामिनेशन के दिन। इसलिए सब्जेक्ट नॉलेज का मेरा मतलब ये है कि आपको प्रॉपर पता होना चाहिए कि कौन सा चैप्टर है, क्या क्या चैप्टर की सेंट्रल आइडिया है, क्या चैप्टर की थीम है, किस तरीके से क्वेश्चन पास्ट ईयर में उससे फ्रेम हुआ है, इस तरह का सब्जेक्ट नॉलेज होना चाहिए। ये कोर नॉलेज है, इसका कोई भी सब्सटीट्यूट नहीं है। अब इसके बाद जो कुछ काम आते हैं जो आपके marks को इंप्रूव करवा सकते हैं वो क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट लगता है मुझे राइटिंग स्किल्स। अपने राइटिंग स्किल्स पे आपको ध्यान देना होगा। और तीसरी बात है वोकैब्स पे। लेकिन पहले मैं राइटिंग स्किल्स पे बात कर लेता हूँ कि राइटिंग स्किल्स का मतलब क्या है। देखो, राइटिंग स्किल्स का मतलब सिर्फ हैंड राइटिंग नहीं है। हैंड राइटिंग नो डाउट एक पॉजिटिव इंपैक्ट डालेगी एग्जामिनर पे जो आपकी कॉपी चेक कर रहे हैं, इसलिए हैंड राइटिंग का होना सही अच्छी बात है। अब ऐसा तो नहीं होगा कि आपकी आज तक हैंड राइटिंग ऐसी थी और मैं बोलूंगा आज से अच्छी करो तो दो चार दिनों में हम राइटिंग अच्छी कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। तो क्या हो सकता है सर, कुछ चीज़ें हो सकती है। हैंड राइटिंग अच्छी का कोई पैमाना नहीं है, कोई स्केल नहीं है कि किसकी हैंड राइटिंग अच्छी है। जो देखने में अच्छा लगे वो हैंड राइटिंग अच्छी है बस। देखने में क्या अच्छा नहीं लगता अगर आपको ये समझ में आ जाए तो फिर आप वो करने लग जाओगे जो अच्छा लगता है। क्या नहीं आता देखने में अच्छा पता है, ओवर राइटिंग। जब आप कोई चीज़ करते हो, कोई चीज़ लिखते हो, ओवर राइटिंग करते हो, एक ही जगह पे दो चार बार पेन चला देते हो। कई बार एक कुछ आपने गलत लिखा, स्पेलिंग गलत लिखी, आप उसे कट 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 करके उसको हाईलाइट कर देते हो इतना ज़्यादा कि वो बहुत भद्दा सा लगता है।
इसलिए कुछ छोटी छोटी बातें होती है। दूसरा, जो स्पेसिंग होती है बीच में, लेटर्स के बीच में, लेटर्स के बीच में जो स्पेसिंग होती है, आपने कुछ एक, एक सेंटेंस लिखा, उस सेंटेंस को कहीं आपने बिल्कुल मिला मिला के लिख दिया या बिल्कुल खुला खुला लिख दिया, एक प्रॉपर स्पेसिंग अगर उनके बीच में आप रख रहे हो, थोड़ा सा खुला खुला लिख रहे हो, थोड़ा सा बड़ा बड़ा लिख रहे हो, बहुत छोटा भी नहीं लिख रहे, बहुत बड़ा भी नहीं लिख रहे, अगर इस तरह के काम अगर हम कर पा रहे हैं तो इसका मतलब हमारी राइटिंग स्किल्स पे इसका डायरेक्टली पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है। दूर से ही देखने में दिखे कि यार जो कुछ है साफ साफ है, टीचर को पढ़ने में कोई ज्यादा हसल ना हो, टीचर को पढ़ने में जो ऐसा ना लगे कि यार ये क्या लिख रहा, टीचर परेशान हो रखे। ऐसा हो कि टीचर एक फ्लो में पढ़ते रहे, उन्हें सब कुछ समझ में आता रहे। जितना ज़्यादा आपके एग्जामिनर में जो कॉपी चेक करने वाले उनको ईज रहेगी, जितना ज़्यादा उनको अच्छा लगेगा पढ़ते समय, जितना ज़्यादा वो कंफर्टेबल फील करेंगे, वो ऑटोमेटिकली आपका एक रिफ्लेक्शन उनके दिमाग में चले जाएगा कि ये स्टूडेंट किस तरह का है, किस कैटेगरी का है, यानी ये 90 प्लस वाला है तो उसको उस हिसाब से फिर वो एक टीचर उस हिसाब से मार्किंग करने लग जाते हैं, क्योंकि उनका थिंकिंग प्रोसेस उस तरह का उस समय हो जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी कि अपनी राइटिंग में, और एक और बात, राइटिंग, अब राइटिंग बनाने के चक्कर में मत रहना, इस चक्कर में आप पेपर छोड़ दोगे। ये मत सोचना कि राइटिंग बहुत अच्छा अच्छा, पेपर को देखो, पेपर छूटता है इंग्लिश का बहुतों का, इसलिए पेपर को पहले सेकंड से ही जब पेपर स्टार्ट हुआ तेजी से भगा के लिखना है। ये नहीं कि पहले दो पेज में आपकी राइटिंग बहुत बिल्कुल स्वर्ण अक्षरों में लिखी हुई है, उसके बाद कुछ समझ ही नहीं आ रहा। इससे अच्छा एवरेज एवरेज लिखो, शुरुआत से ही तेज लिखना चालू करो, लेकिन कुछ बात ध्यान रखना, ओवर राइटिंग नहीं करनी है और उनके बीच की जो स्पेसिंग है वो हमेशा मेंटेन रखनी है, ठीक ठाक रखनी है। पैराग्राफ का ध्यान रखना है, कोई सेंटेंस लिखा तो पूरी कहानी एक बारी में नहीं लिख देनी है। ऐसा कोशिश करनी है कि एक, एक प्रॉपर चीज हो गई, एक प्रॉपर कॉन्टेक्स्ट खत्म हो गया तो उसके बाद नेक्स्ट पैरा से चीज को लिखने की कोशिश करना। पैराग्राफ को भी रैंडमली स्टार्ट नहीं किया जाता, उसके भी मायने होते हैं लिखने के कि ये लिखा आपने, फिर उसके बाद आपने यहां से पैरा लिखा तो अगला पैरा भी उसी की सीध में आएगा, उसकी सीधाई में आएगा, उसी की लाइन में आएगा। कहने का मतलब है, शायद आप मेरी बात समझ रहे होंगे, जैसे बुक्स वगैरह में लिखा रहता है, ऐसा नहीं कि एक पैरा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, दूसरा पैरा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तीसरा पैरा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, गलत हो जाएगा। तो वो फॉर्मेट भी आपको समझना है, ठीक है। बाकी आपका जो लेटर राइटिंग वगैरह इस तरह की जो चीजें आपके पास होती हैं उसके प्रॉपर फॉर्मेट्स को आपने समझना है और उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आंसर लिखना है, क्योंकि उसमें आंसर कटते नहीं है अगर आपने सही सही चीजें लिखी हुई है, क्योंकि वो टेक्निकल चीजें होती हैं। अगली बात है इसमें वोकेब्स। वोकेब्स के बारे में मैं ये कहना चाहूंगा, वोकेबुलरीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है। देखो, हो सकता है आपकी नेचुरली आपकी वोकेबुलरी अच्छी हो या आपका कोई पर्टिकुलर इंटरेस्ट हो, कोई पर्सनल इंटरेस्ट हो आपका इंग्लिश के प्रति, जिसमें आपकी वोकेबुलरीज काफी अच्छी हो और आप अच्छे अच्छे वर्ड्स यूज करते हो। अच्छे अच्छे वर्ड्स का मतलब यह है मेरा कि कहने का मतलब है कि आप अच्छे और भारी वर्ड यूज करते हो जो डे टू डे लाइफ में यूज नहीं हो रहे। और कुछ चीजें बच्चे गलती करते हैं एग्जामिनेशन में, वो ये है कि हम एब्रीवेशंस का बहुत ज्यादा यूज करते हैं, जो कोशिश करें कम कर रहे हैं। एब्रीवेशन नो डाउट एक पार्ट है जिसे यूज किया जा सकता है, लेकिन जैसे मान लिया जब आप राइटिंग में कोई चीज लिखते हो ना तो फॉर्मल इंग्लिश आपको लिखनी पड़ती है। जब हम इंग्लिश बोलते हैं स्पीकिंग में या स्पोकन में, वो डिफरेंट इंग्लिश होती है। हम कहते हैं कि यार कांट कहते हैं, हम वोंट कहते हैं कि I won't go there. अब बेसिकली इसको लिखोगे I will not go there, properly लिखोगे, कांट नहीं लिखोगे, कोशिश करोगे कैन नॉट लिखो। इस तरीके से जो छोटी छोटी चीजें होती है, आई नहीं लिखोगे, I will लिखोगे, प्रॉपर लिखोगे, आई शैल लिखोगे, प्रॉपर लिखोगे। इस तरीके से अगर आप करोगे, एब्रीवेशंस को यूज नहीं करोगे, समझोगे कि फॉर्मल इंग्लिश, राइटिंग इंग्लिश में फर्क क्या है स्पोकन इंग्लिश से। अगर आपकी ये हैबिट बनी है तो बहुत अच्छा होगा। अब ये नहीं कि हमारी टेक्स्ट लिखने की आदत बन रखी है तो आ, कि you are my favourite teacher लिखना चाहते हो तो वाई ओ यू को आपने यू लिख दिया सिर्फ, और ए आर ई को आपने सिर्फ आर लिख दिया। इस तरह के काम मत करना। और ये काम तब होता है जब हमारी बहुत बहुत प्रैक्टिस होती है मोबाइल वोबाइल में काम करने की, और वहाँ एग्जामिनेशन में जाकर हम बेकार कर देते हैं। उस तरह के काम मत करना, एक फॉर्मल इंग्लिश आपको लिखनी पड़ती है। वोकेबुलरीज का क्या रोल है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। मैंने पर्सनली अपने टाइम पे क्या किया था, पूरे स्कूल टाइम में जब जब मैंने पेपर वगैरह दिया इंग्लिश का, मैंने एक काम हमेशा करता था कि वोकेबुलरीज ना आपकी जितनी ज़्यादा वोकेब्स आपके पास रहेंगी, और वो कैसे रहेगी ना, जैसे आपके पास अभी मान लेते हैं पाँच छः दिन का टाइम भी मान लो, अपने पास सात दिन का टाइम मान लो एक बारी के लिए कि पाँच दिन का टाइम मेरे पास बचा हुआ है। कोशिश करो कि पाँच दिन में कुछ नहीं कर सकते तो आप दस, मिनिमम दस वोकेबुलरीज नई नोट कर लो। कहाँ से करोगे नोट? चैप्टर जो पढ़ रहे हो ना उस चैप्टर में ही आ रही है कुछ ऐसी वर्ड मिलेंगी, कुछ ऐसी वोकेबुलरीज आ रही हैं जो कि आपको नहीं आती है, उन्हें नोट कर लो। आपसे कोई डायरेक्ट नहीं पूछेगा इसका मतलब क्या होता है, लेकिन आपको फायदा इसका तब होगा जब आप कुछ चीज लिख रहे होगे, जब आप कुछ ऐसे राइटिंग कर रहे होगे, जब आप किसी क्वेश्चन का आंसर दे रहे होगे, वहाँ पर अगर आप उस तरह के वर्ड्स को यूज कर सकोगे तो टीचर को लगेगा कि ये सिंसियर है टॉपिक के प्रति। ऐसा नहीं कि आया और इसने उठा के सीधे लिख दिया। क्योंकि सोचो इंग्लिश के जो टीचर हैं वो क्या चाहते हैं, वो उन्हें भी तो लगना चाहिए, उन्हें भी तो फील होना चाहिए कि बच्चा मेरे सब्जेक्ट के प्रति भी सीरियस है, ये नहीं कि मैथ्स ही पढ़ता रहता है। उसकी सीरियसनेस कैसे पता चलेगी बच्चे की, जब वो दिखाएगा अपनी सीरियसनेस को अपनी कॉपी में। और कॉपी में दिखाने का तरीका यही है कि आप प्रॉपर तरीके से लिखो, अच्छे अच्छे वोकेबुलरीज का इस्तेमाल करो। और इवन देखो क्या होता है, आप ना जो पचास आपने वोकेबुलरीज अगर याद कर रखी है ना, बहुत बढ़िया वाली, नॉर्मल तो आपको सबको रहती है, लेकिन जो पचास बिल्कुल आपने तगड़ी वाली याद कर रखी है, इतना माइंड में उन्हें रखना है कि आपने उन्हें जबरदस्ती यूज करके आना है। <laughs> समझ रहे हो आप मेरी बात? आपको याद आना चाहिए कि यार वो वॉकअप था, उसको मैं यहाँ सेंटर, जैसे ही आपके मन में वॉकअप आ गया ना, आप ऑटोमेटिकली यूज कर लोगे उसे। मेरी बात समझ पा रहे होंगे शायद आप। इस तरह की चीजों का, अब देखो ऐसा भी नहीं है कि बहुत मतलब हर एक सेकंड में आपकी वोकेबुलरी भयंकर भयंकर निकल रही, इतना जरूरी नहीं है, लेकिन एक आध दो तीन चार जगहों पर अगर आप यूज कर रहे हो तो उससे आपका एक आपका स्टैंडर्ड दिख जाता है और चीज़ें बहुत बढ़िया हो जाती हैं। इस तरीके से शायद स्टूडेंट्स अगर आप करेंगे तो बहुत बेहतरीन रहेगा। यही कुछ बातें होती है और ज़्यादा इसमें टेंशन नहीं लेना, आराम से पेपर हो जाता है, बहुत आराम से आता है। बहुत हल्ले गुल्ले में मत रहना कि ये करना वो करना, कुछ नहीं है। आपको अपने जो आपके थॉट्स हैं उस हिसाब से क्वेश्चन के आंसर को फ्रेम करना होता है। ये नहीं कि बिल्कुल क्वेश्चन जो एग्जाम जो एकदम आपके टीचर्स ने लिखा होगा या कुछ होगा वो एकदम छापना होता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। ना ही वो क्वेश्चन पेपर जो चेक करने वाले हैं वो क्वेश्चन का आंसर याद करके आ रखे हैं, उन्हें पता है कि क्वेश्चन क्या पूछा गया, उन्हें पता है कि इसका आंसर किसके किस बाउंड्री के अंदर होना चाहिए। आपका आंसर उस बाउंड्री के अंदर होगा, आपकी हैंडराइटिंग अच्छी होगी, अच्छे वर्ड्स का आपने इस्तेमाल किया होगा, आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छे होंगे, नो डाउट आपका कोई नंबर कहीं नहीं कटने वाला अगर आप इस तरह की चीज़ों को फॉलो करते हो। होपफुली स्टूडेंट्स जो बातें मैंने आपको बताई ये आपके लिए मददगार साबित हुई होंगी और आप इनको फॉलो करोगे। ध्यान रखना तीन ही बातें बस, इन तीनों पर फोकस करो।
अभी से सब्जेक्ट नॉलेज पर फोकस करना चालू कर दो, वोकेबुलरी लिखना चालू कर दो, राइटिंग स्किल्स पे हो सके तो प्लीज़ काम करना चालू कर दो। एक आध दो मॉक टेस्ट दे दो सिर्फ इंग्लिश के, ज़्यादा मत दो, एक आध दो दे दो, हो जाएगा। दो अगर आपने मॉक टेस्ट दे दिए इंग्लिश के, यानी सैंपल पेपर ही कर लो एक बार इंग्लिश का जो आपका cbse वगैरह का आ रखा है, उसी से बहुत कुछ हो जाएगा, ठीक है। बाकी स्टूडेंट्स आपका उम्मीद करते हैं कि आपका ट्वेल्थ का भी बहुत अच्छे से एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन हो जाएगी और सारी की सारी चीज़ें अच्छे से कवर हो जाएंगी। अभी तक आप लोगों को मैंने ट्वेल्थ में फिजिक्स और मैथमेटिक्स पढ़ाया, अब नीट की प्रिपरेशन हम कर रहे हैं क्योंकि नीट का एग्जामिनेशन भी आने वाला है। जो आप में से जो ऐसे स्टूडेंट होंगे जो नीट जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिनका एग्जामिनेशन है अभी मई मई के करीब, यानी कि एग्जाम जब आपका खत्म होगा बोर्ड के बाद, थोड़ा सा टाइम मिलेगा आपको रेस्ट करने का, उसके बाद फिर पेपर है आपका। तो उस दौरान ना अगर हम इस टाइम पे हम कुछ काम कर ले, जैसे मैं यहाँ पे करा रहा हूँ नीट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहा हूँ, क्वेश्चन पेपर करा रहा हूँ, basically subject wise chapter wise करा रहा हूँ, चैप्टर वाइज 33 ईयर्स के एक चैप्टर को करें, जैसे dual nature of radiation matter है, अब एक चैप्टर को हम लेते हैं, जैसे ये ऐसे क्वेश्चन लेते हैं और सारे के सारे क्वेश्चन लेकर उसके आंसर के साथ कराता हूँ। इससे कॉन्सेप्ट आपका उसी समय हाथों हाथ एक बार रिवीजन हो जाता है और लगे हाथ आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आते हैं। और नीट जैसे एग्जामिनेशन में अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चन अगर आपने अच्छे अंडरस्टैंडिंग के साथ सुना है तो पूरे में से पूरे फिजिक्स में आने से कोई रोक ही नहीं सकता। और मेरा टारगेट यही है कि ऐसे स्टूडेंट को इस बार मैं इस तरह से पढ़ाना चाहता हूं कि आप लोगों ने जो कुछ पढ़ा पढ़ा, अब एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ अपनी प्रैक्टिस करते हैं। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स आपको ये चीज़ें सही लगेंगी और आप फिजिक्स की उन क्लासेस को भी देखोगे। अभी पहले अपने बोर्ड एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर लो, उसके बाद आप इन वीडियो लेक्चर्स को देख सकते हो। तब तक मैं चीज़ें बनाकर रख लेता हूँ आप लोगों के लिए। अभी के लिए स्टूडेंट्स इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, see you, take care, जय हिंद, बाय बाय। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा लाइक जरूर करें और कमेंट करके बताएं कि आपका क्या आपने डिजायर्ड परसेंटेज सोची है अपने लिए ओवरऑल। ओवरऑल पूछ रहा हूँ, इंग्लिश के लिए नहीं पूछ रहा, ठीक है। Good bye.